हेलो दोस्तो दोस्तो आज हम आपको जिस देश के बारे में बताने जा रहे हैं उस देश की बात ही अलग है एक ऐसा देश जहां पर बच्चों को दस साल तक कोई पढ़ाई करने की जरुरत नहीं पढ़ती जहां वो दस साल तक पढ़ाई से दूर रह सकते हैं और सबसे पहला नुकलियर अटेक इसी देश पर हुआ था और इस देश के पास है बुलिट से भी जादा तेस चलने वाली ट्रेन जी हाँ दोस्तों आप लोग बिल्कुल सही सोच रहे हैं आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जपैन कंट्री के बारे में जपैन पूर्वी एशिया का एक द्वीप रास्टे है जो दुनिया के सबसे विशाल महसागर प्रशान्थ महसागर में बसा हुआ है जानकारों के अनुसार जपैन नाम का अर्थ सूरज के मूल से है और अकसर लोग इसे उकते हुए सूरज की जमीन भी कहते हैं जपैन अनेक द्वीपो का एक समू है इसका अक्षांशे विस्तर 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश से 45 डिग्री अक्षांश तक तथा 129 डिग्री पूर्वी देशांतर से 146 डिग्री पूर्वी देशांतर के मद्दे है जपैन में लगभग 1750 द्वीपा लेकिन इसके 99 प्रतिशत भागचार विशाल वीप होकेडो उन्शू क्यूशू तथा शिकोकू के अंतरगरत है जपैन का कुल शेत्र फर 377,727 वर किलोमेटर है संक्या के हिसाब से यह दुनिया का दस्वा सबसे बड़ा देश है जपैन की कुल जन संक्या में से 98.5 प्रतिशत लोग जापनीज है दुनिया के अन्य देशों के तुलना में भारत के बद शायद जपान ही एक ऐसा देश है जहां पर सभी धर्मों को एक समान का दर्जा द इसके बाद बौद और रिसाय धर्म के लोग यहां अच्छी खासी तदाद में मौदू जिनमें इनकी प्राथनस सलोगो जापन सरकार द्वारा बहतरीन सुरक्षम हुईया कराया गया है जापन के अल्प संक्यक समुदाय में हिंदो धर्म अबराहिम बहाई माननेताओं को मानने वाले लोग आते हैं जिनकी संक्या काफी कम और दोस्तों जैपैन के ओफीशल लैंगविज यैपेनिज भाज़ा है जैपैन दुनिया के महाशक्तिशाली देशों में से एक है जिसके विगत कई दशकों में कड़ी मैनत और अथक प्रयास के बाद देश को सभी शेत् में जैपैन का समाजिक जीवन काफी सोहाध्र पूर्वक होता है जहां आप रात का दर्व बहुत ही जादा कम यहां आपको हर आम इंसान खुद के कारें में व्यस दिखाई देगा जिसका अधिकारिक समय सिर्फ कारोबार नौकर पेशी से जुड़े कारें और रोजगार स से भी जादा वेडिंग मशीन मौजूद है जैपैन वेडिंग मशीन मैनिफेक्टरिंग असेशियेशन के अनुसार एक वेडिंग मशीन करीबं 25 लाख लोगों की जरूरत पूरी करती है जैपैनी कंपनी ने शुरुआत में ही रिटल स्टोर खोलने के बज़ाए सब्सक्राइब करते हैं कहा जाता है कि यहां पर अभ्यास शात्रों को दूसरों की मदद करना और अपने परिवेश का सम्मान करना सिखाता है और दोस्तों जैसा कि मैंने आप लोग को पहले ही बताया था कि जपान में टैन यूस तक के बच्चों पर पढ़ाई का कोई प् यह बच्चे 10 साल तक अपनी बच्चपन की जिंदिगे को मौज मस्ती में निकाल सकते हैं और दोस्तों शिफ्टिंग के दौरान सोना आफ़त बुला लेने से कम नहीं है भारत समेथ कई देशों में ऐसा करने पर या तो आपको बहुत से डाट पढ़ती है या तो कंपनी क च इर आपके खिलाफ कोई अक्चन ले सकता है लेकिन जपनमे ऐसा नहीं है यहाँ और यहां काम करने के दौरान सोना सुौकार्णी यह है माना जाता है कि काम के दौरान सोना आलस नहीं बलकि कड़ी मेनत का संकेत है इस सिस्टम को नेमुरी कहा जाता है यहां की कुछ कमपनिय करमचारियों को दोपहर एक बज़े से शाम के चार बज़े के 20 मिनट सोने की सहूलियत देती है। पहला अफिशिल कोडल कैफे जपैन में अक्टूबर 2012 में खुला जहां गले मिलकर या हाथ पकड़कर बात करने का मतलब किसी को सेक्स ओफर करने का इजाज़त देना नहीं है। तो उन्हें बेहत खुबसूरत माना जाएगा यह अजीबों के बीच में बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हुआ था और यह बेहत कोस्टली भी है। दोस्तों जैसा कि मैंने आप लोग को पहले ही बताया कि सबसे पहले नुकलियर बॉम अटेक जपान में हुआ है। दोस्तों यह बात आप लोग को तो बहुत अच्छे से पता होगा कि जैपैन पर दो बार्मानू बमों का हमला किया जा चुका है। दुनिया के इतिहास में परमानू बमों का यूस वर्ल्ड वर्ड टू के दौरान हुआ था। जब अमेरिका ने जपैन के दो शहर हिरोशिमा और नागसाई पर 6-9 अगस्ट 1945 को हमला कर दिया था। दोस्तो जैसा कि हम सभी को पता है कि जो ऑक्टोपस होता है वो सीफूड में आते हैं जो समुंदरी भोजन प्रेमी होते हैं उन्हें बहुत पसंद आता है लेकिन इसकी बनी आइसक्रीम सुनने में काफी अजीब है जिन लोगों वो खाने में एक्सपेरिमेंट करना हैं तो दोस्तो यह था जब पान आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके अपने अंसर जरूर बताएगा और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा प्लीज